जय हिंदुराष्ट्र ख्रमा चाहूंगा मित्रो कुछ सेकिंड की देर हो गई मुझसे अभी बस आज का विशे बड़ा गंभीर विशे है एक अंतराष्टी जगत में बड़े प्यमाने पर इसलाम छोड़ने वालों की बार हाई हुई है झालों की बार हाई हुई है जी आपकी अवास जो है आ नहीं रही है आपने शायद अपनी अवास अब देखें मेरी अवास कहुंच रही है जी अब आ रही है ठीक तो मैं कही यह रहा था कि दीन चुछब छोड़ने वालों की बार सी आई हुई है और इस सिलसले में बात करने के लिए अपोस्टेट इमाम यानि ऐसे लोगों के इमाम से बहतर कौन शख्स होगा तो मैं अपने चैनल पर आज अपने शूरुताओं की तरफ से अपोस्टेट इमाम आपका स्वाकत करता हूं मैं शुरुआत देर से हुई है इसलिए जल्दी से मैं आपको विशे पर लाता हूं आपकी उम्र जो भी रही है इस समय कितना अर्सा हुआ है आपको असलाम छोड़े हुए मैंने इसे 2012 में छोड़ा था और उस टाइम में खुद एक दाई की तरह भी था मतलब बहुत जादा पढ़ता रहता था लोगों को समझाने की भी कोशिश करता था जो गहर मुस्लिम होते थे उन्हें इसलाम के बारे में कि किसी तरह उनको इसलाम की तरफ ला सकूँ या उन इसनी चीज़े पढ़ता था कि धीरे धीरे मुझे खुद इस मख़ब से नफरत होती जा रही थी और बाद में मैंने इसे 2012 में छोड़ी दिया इसका कारण बताना चाहेंगे ऐसा क्यों हुआ बहुत सारे इसके कारण हैं जैसे काफरों से आप दोस्ती नहीं कर सकते उनसे दुश्मनी रखना है उनको खाना नहीं देना उनसे हाथ नहीं मिलाना वो नापाक है उनसे खिताल करना है उनको धोके बास ही बोला गया हर हाल में उनसे जिजिया लेना है उनको खतल कर दो तो कोई सजा नहीं तो दूसरों के कोई अधिकार नहीं तो दूने को इसकी सजा नहीं या नहीं क्या थोड़ा सपष्ट करें इसको काफिर को खतल करने में इसलाम के अंदर कोई सजा नहीं है इसका रेफरेंस थाएंगे का कोई? जी, मैं इसका रेफरेंस स्क्रीन पर दे देता हूं इबनِ माजा की हदीथ 2659 है, मैं उसे शेयर करता हूं प्लीज ये जो है, सुनने बनियमाजा की हदेथ 2659 है कि अमर बिन शोहेब जो है वो अपने बाप से और उनके बाप जो है अपने बाप से रवायत करते हैं कि माहम actual ने कहा कि मुसल्मान को खतल नहीं किया जाएगा इसके अद्धने किसी काफिर को खतल करा है अच्छा खसास उस पर वाजिब नहीं होता उस पे नहीं लिया जा सकता फिर उसके बाद बहुत सारी ऐसी हदीसें कि मुहम्मद ने कहा कि अगर कोई इमान वाला अगर किसी काफिर को खतल कर देता है तो ये दोनों जहन्नम में एक साथ नहीं होंगे मतलब ये दोनों एक साथ जहन्नम में नहीं जाएंगे मतलब एक जन्नत यह आने इमान वाला जो है ये दोनों एक साथ जहन्नम में नहीं होंगे और बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो इस मजब में हसम नहीं होंगी जैसे मिसाल के तोर पे दूसरों के मजबों को गाली देना जैसे एक चीज़ मैं दिखाना चाहूंगा कि ये इमाम कसीर जो हैं जिनोंने तफसीर अबने कसीर लिखी उनकी किताब है अलबिदाया वन नहाया तो उसके अंदर बड़ा अजीब सावों किस्से लिखते हैं और इनकी जो कुरान पे जो कॉमेंटरी है तफसीर जो है सबसे ऑथेंटिक और सबसे पॉपिलर कॉमेंटरी मानी जाती है तफसीर अबने कसीर तो वो लिखते हैं तफसीर अबने कसीर के 665 हिजरी के अंदर एक आदमी था दैर अबू सलामा नाम का जो बसरा में रहता था और वो कुछ भी करने की सोचता तो उसे कर लेता यानि घबराने वाला वो वेक्ती नहीं था उसके पास सिवाक थी जिसे मिस्वाक भी कहते हैं जो गैर मुस्लिमों कैसे समचाँ दास साफ करने के लिए दातून दातून तो वो उसके पास थी और वो कहता है कि अल्लह की कसम इस दातून को इस मिस्वाक को इस सिवाक को कहीं इस्तिमाल नहीं करता हूँ सिवाए अपने पीछे के हिस्से के मतला इसका और कोई इस्तिमाल नहीं है वो ये कह रहता कि वो इसे अपने पीछे डाल लेता है जो चूहे की तरह दिखता था जिसकी चार तांगे थी एक लमाद सुभानला सुभानला यहां दादेन दीजे मुझे अल्हा की बरकत वाँ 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 क्या बात है तो उसके एक बच्चा हो गया जो चूहे की तरह दिखता था उसके चार टांगे भी थी और उसका सर जो था वो एक मचली की तरह था और उसका बच्चा हुआ शरीर जो है खरगोश की तरह दिखता था आखर का और जब उसने उस बच्चे को पैदा करा तो वो तीन बार चिला और उसकी बेटी जो है उस आदमी की वो डर के मारे इटी और उसने उस बच्चे का सर जो है वो दोज के मार दी आ, यानलिया। बच्चे की और वो आदमी जो है दो दिन तक जिन्दा रहा उस बच्चे को पैदा करने के बाद और तीसरे दिन वो भी मर गया और वो कहता था कि इस मखलूक ने इस प्राणी ने मेरी जान ले ली और मेरे पीछे के हिस्से को फार दिया याने पैदा तो अब ये कैसे हुआ ह तो मतलब आदमी के बच्चा हुआ है तो मतलब ये पीछे से निकला एक कहा इसने पीछे के मेरे बहस्से को फार दिया और लोग जो इस इलाखे के थे बस रहा कि उन्होंने उसे देखा उस आदमी को भी और उस बच्चे को भी किसी ने उस बच्चे को जीते जी देखा था किसी ने उसे मरने के बाद देखा तो इस तरह की चीजे जो हैं वो हसम नहीं होती कि ये क्या अजीब बाते कि आदमी बच्चे पैदा कर रहा है या दूसरे के देवी देवताओं को गालियां देना जैसे तारिखलतबरी का स्कैन है आक्सवर्ड उनिवरसिटी का तो इसका व लिखा है कि अर्वा जो था उसने कहा कि मैं जाके मुहमद से बात करता हूं और उससे सुलह करने की कोशिश करता हूं और मुहमद ने बुदेल नाम के एक सहावी से बात करी थी और तब ही अर्वा आ गये अर्वा आके कहते हैं कि मुहमद क्या कभी तुमने अर्बों में को खाले भागा धा गये तो ठीक है मागर अगर हम तुम पर गाले भागा गये तो तुम और तुम और तुम तुमरे साथ ही तु भाग जाएंगे और तुम अकेला छोड़ देंगे इस पर अबु बक्र तो लोग कहते हैं कि अबू बक्र है तो अर्वा कहता है कि उस रब की कसम जिसके हात मेरी जान है कि मैं इसको जवाब देता अगर इसका मुझ पर अहसान क्या था वो फूटनोट पे ही बताया है कि एहसान ये था कि अर्वा बिन वसूद्ध जो था उसका भतीजा मुगीरा बिन शौबा जो था उसने किसी की हतेया कर दी थी, किसी की जान ले ली थी तो अबू बकर ने उसको बचा लीया था तो मैंसे पालिट के जवाब देता तो दूसरी की देवी का इस तरह वो करना और ये बात सीरत अपने हिशाम में जिसे सीरत अपने इसाग भी कहते हैं ये आक्सफ़र्ड यूनिवर्सिटी का ही ट्रांसलेशन है दी लाइफ आफ मुहम्मद के नाम से उसका सफ़ा 502 पेज नमबर 502 उस पे भी यही आता है और यहां अबुबकर ने शर्मगाह की जगा बोला है कि जाके उसकी जो च्छाती है उसको चूसले तो दूसरे की देवी देवता जो है और यह अधिस बुखारी में भी आई है मगर उसमें सर्फ तर्जमे में यह कर दिया जाता है कि अबुबकर ने बुरा भला भला बोला अबुबकर ने बुरा भला भला अरवा को क्या बुरा भला भला उन्होंने यह बताते ही नहीं ट्रांसलेशन में वो चीज मिलते ही नहीं तो दूसरे के देवी देवताओं को गाली देना, बच्चा पैदा हो जाना, जानवर भी बाते करते थे मुहम्मद के समय में, कि बुखारी में आता है और सही मुस्लिम में कि मुहम्मद एक बार खुद्बा दे रहे थे और कहते हैं कि एक आदमी गाय की उपर सफर कर रहा था सवारी कर रहा था, तो गाय पलिट के बोल उठी के अल्लह ने मुझे इसलिए नहीं बनाया, बलकि उसने तो मुझे इसलिए बनाया है, कि मुझे से फसले जोती जाएं सहाबा कहते हैं सुभानल्ला गाय बाते भी करती है, मुहम्मद कहते हैं कि मैं, अबुबकर और अमर, तीनों जो हैं इस किसे पर इस वाके पर इमान रखते हैं, यानि इमान का हिस्सा हो गया, यह नहीं कि कोई मुस्लिम कहे कि हम इसे नहीं मानते, तो जिस चीज़ पर मुह मुहमंद कह रा है कि वो इमान रखता है, उस पर ये इमान नहीं रखता है, तो एक इनकी मनमानी होगी, और बुखारी और मुस्लिम में इकिस्टा आया है, और बुखारी में और भी जगा यहाँ है, तो फिर मुहमंद आगे कहते है, कि इसी तरह एक आदमी अपनी भेड़ों को चरा रहा था तब ही एक जाड़ियों में एक भेड़िया आया और उसने एक भेड़ को पकड़ लिया और लेके भागने लगा तो चर्वाहा जो था उसने अपनी भेड़ को बचा लिया किसी तरह उस भेड़िये से तो भेड़िया बाते करने लगा वो बोलने लगा कि आज तो तुमने बचा लिया इस भेड़ को मुझसे उस दिन कौन इसे मुझसे बचाएगा वो दिन जो सरफ दरिंदो का दिन होगा और मेरे सिवा कोई इसका चर्वाहा नहीं होगा सहाबा कहते हैं कि सुभानलला भेड़िया भी बाते करता है बुकारी के टू-ठ्री टू-फॉर पर जब यह अदिस खोलें तो उसमें एल्पाथ मिलें इस क्वाहा बेड़िया भी बाते करता है मुहम्मद कहते हैं कि मैं और अबूबकर और अमर तीनों इस किस्से पर इमान रखते हैं इस वाके पर और अबूबकर और अमर रावी कहता है कि उस वक्त मौझूद नहीं थे जब मुहम्मद ये किस्सा सुना रहे थे और ये हदीस बुखारी में भी आई है इमाम बुखारी ने बुखारी से भी पहले अदबल मुफरद एक किताब लिखी थी उसमें भी 902 नंबर पर ये हदीस लाए है और जामियत रमीजी में भी ये हदीस है कि भेडिया जहां बात कर रहा था तो जानवर जो है उनका बाते करना और भी बहुत सारी चीज़े हैं जिनको मैं दिखाऊं कि जो हसम नहीं होती कि कोई इनसान कितने ही गुनाह करे वो जन्नत में चला जाएगा अगर वो मुसल्मान है बुखारी हदीस 3222 सुना.com पे कि अबुदर खफारी कहते हैं महमत ने कहा कि जिμरील ने मुझे बताया कि कोई भी शक्स अगर इस तरह मर जाए कि अगर वो एक खाया भी जन्नत में जरूर जाएगा महमत कहते है कि मैंने पूछा कि अगर उसने जिना करा हो और चोरी करयी हो तब भी तो कहा हाँ नभी तब भी तो कोई चोरी करे जिना करे कुछ भी करे अगर वो एक अल्लह को मान रहा है तो वो जन्नती है अब बुखारी में फाइव फूर फाइव से और अब इस विशे पर और पकाश डालें करपया इस पे बहुत सारी कुरान में भी आता है उसी वक्त जन्नती हो गया और अगर कोई एक अल्लह को नहीं मानता है तो वो हमेशा के लिए नर्क में जाएगा जहन्नम में जाएगा बहली वो कितनी नेकियां कर ले और मुसल्मान कितनी गुना कर लें वो तब भी जन्नती है अगर वो एक Allah को मान रहे हैं, यहां तक क्यों उनके जो पाप होंगे भली, वो पहाड़ों जितनी क्यों न पाप कर लें, वो किसी काफिर के सर दे दिये जाएंगे, क्यों कोई काफिर जो है वो उन पापों की सजा नर्क में भुकते गा, यानि उसको तो नर्क में अपने पा काम दे दिया है, कि बुखारी में मुसलिम में एक नहीं, पंद्रह बीस जगा ये हदीस आईए, कि जब कोई मुसल्मान कायमत के दिन अल्लह के सामने पेश होगा, तो उसके गुनह इतने होंगे, कि जैसे पहाड़, मगर उसके सारे गुनह जो है, अल्लह माफ कर देगा, औ उसके गुनह दे दो, ये जो है, उसकी सजा जहन्नम में भुकते हैं, और उन हदीसों को भी टाइम रहता है, तो हम देखते हैं, मैंने शायद उन्हें इदर खोल के रखा था, या अगर वो नहीं भी हैं, तो भी मैं उसे खोल देता हूँ, कि आफिर तो पहले बत्तरीन मख हैं, ये भी आता है कि सूरा अलबायना में, सूरा नमबर 98 उसकी आयद 6 में, कि यखिनन उनों जन्होंने कुफर करा है, जो मुश्रिक हैं, वो जहन्नम की आग में होंगे, और वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे, और वो सबसे बत्तरीन मखलूक है, तो काफिर एक बत्तरी चुहा बना देता है, उन्हें खतल कर दो, तो कोई सजा नहीं, काफिरों के साथ रहना नहीं है, काफिर नापाक है, सूरत तौबा के मताबिक उसकी आयद 28, ये हदीछ सही मुस्लिम की, कि अगर कोई मुस्लमान काफिर को मार दे, तो उसको खतल करने वाला जो इमान वाला ह वो उसके साथ जहन्नम में नहीं होगा, यानि वो जन्नत में जाएगा उसके साथ, काफिरों से दोस्ती नहीं रख सकते हैं, भली वो आपके बाप हो या भाई हो दोस्ती रखोगे तो उन्हीं मैंसे हो, जो काफिरों से दोस्ती रखेगा सूरा निसा के हिसाब से मुनाफि ही है काफिरों से दोस्ती नी रखना किसी भी तरह और यसा के ग्रा मार देंगे सब को खतल कर देंगे आकCómo उंसे जज़िया भी नहीं भी नहीं भी नहीं भी चपहल करो और न हम 한 आएएष के साही मुस्लीम की साथसार बार असुन्या डॉट कॉं पे 2767B और यहदी सही मुस्लिम में 7011 भी आई है 2767A कि मुहम्मद ने कहा कि यहास का लंबा वर्जिन देख लें कि सही मुस्लिम का 7000 चौदा कि मुहम्मद ने कहा कि मेरे मानने वाले ऐसे होंगे जो पहाडों जितने गुना उठा के लाएंगे कायमत के दिन और अल्ला सब गुना माफ कर देगा और उसकी जगा कहेगा कि कोई यहूदी या इसाईयों में से कोई जो है उसको इसके गुनाह दे दिये जाएं और वो उनकी सजा जो है जहन्नम में भुगते तो यह अगर एक अगर एक अनलह को माने तो जन्नती ये कितनी गुनाह कर ले और उसके कोई गुनाह थे भी तो वो काफरों के सर डाल दिये जाएंगे खास तो और से यहूदी या इसाईयों के सर पे फिर इतना प्यार है इस मजभ में कि बुखारी में अगर हम देखें फाइव फूर फाइव सिक्स पर आता है कि मुहमद ने कहा जब तुम में से कोई खाना खाता है तो अपने हातों को या तो चाटे वो या किसी दूसरे से चटवाया करे अगर खुद नहीं चाट सकता तो तो इस तरह की बात जो है तोबा तोबा एक बाकिया यहां मैं आपसे आपको याद दिलाता चलूँ आपके ध्यामने तो खेर हो गई कि मक्का से जब मदीना हिजरत हुई थी साथ ने अपनी बीवी शेयर की थी किसी के साथ जी उस पर कुछ रोशनी डालना चाहेंगे इस महबत के और एक्स्टा लार्ज वर्जन है उस पर इस पर इसे निका मुता जो है शियाओं में तो अब भी जाइज है और इस पर कलग से एक लंबा टॉपिक इस पर स्ट्रीम हो सकती है कि सहाबा जो है वो एक दूसरे को अपनी बीवीयां दे दिया करते थे तलाख दे कर अगर किसी की एक से जादा बीवीयां तो दूसरी को तलाख दे दिया करता था कि एक मुसल्मान से कहता जब मुसल्मान हिजरत करके मदीना पहुँचे तो मदीने के जो मुसल्मान थे जिने अंसार कहा जाता था क्योंकि मुहम्मद की मदद करी इसलिए अंसार कहा गया ओस और खजरज ये दो कबीले थे ये दोनों इमान ले आए और ये दोनों जो हैं अंसार कहलाने लगे मिलकर तो अंसारियों में से कोई सहाबी जो होता तो वो कहता कि तुम जो है मेरी कोई बीवी पसंद आ रही है तो बताओ कौन सी पसंद आ रही है मैं उसे तलाख दे देता हूँ तुम उससे निकाह कर लो कईा टैंपररी मेरेज भी होती हैं कि एक औरत से एक महिला से निकाह करा और यह सूच के कि जो मेरा दूसरा इमान वाला भाई ये उसको भी जरूरत की उसको कोई शादी के लिए लड़की मिलनी रही तो वो भी टैंपरररी शादी कर ले उससे के इसको मैं तलाख दे दूँ, वो से टेंप्रिरी शादी कर ले, वो तलाख दे देगा फिर कोई तीसरा कर लेगा तो ये सब चलता रहता और शिया मानते हैं कि ये उमर ने खतम कर दिया था अपने दोरे खिलाफत में और इस पर कुछ हदीसे भी हैं, कॉंट्रिडिक्टरी हदीसे हैं सुनी किताबों में कि कुछ हदीसे कहती हैं, मुहमद नहीं मुता को खतम कर दिया था, कुछ कहती हैं कि उमर ने खतम कर दिया था तो शिया कहते ही अमर ने खतम करा था ये उसने खतम करा था ये उसकी खुराफात थी और मुता अभी भी जाइज है तो एरान में जो ये प्रॉस्टिटूशन है मुता के नाम पे इंडिरेक्ली आज भी होता है हिंदुस्तान में भी है हैदराबादी निकाह नाम से निकाह मिस्यार है हाँ हिंदुस्तान में भी निकाह मिस्यार होता है ये हैदराबाद में और दकन में तमिलनाडू में कई अलाके हैं जहां पर अर्बी शेख आते हैं और हफते वर की आट दिन की पाँच दिन की बच्च देखा है कि मैं अब उनके नाम नहीं लूँगा कहीं लड़कों को मैं ऐसा परसनली जानता हूं कि दस्वी किलास की ग्यारवी किलास की बच्ची से शादी कर ली इतनी कम उमर लड़की किसी तरह उसके डॉक्यूमेंट्स पे आधार पे कहीं पैसे खिलवा खुलवू की यह कि वो अठारा की है और इसलिए जब शादी की उमर 21 हुई तो यह परिशान हो गए कि यह क्या तमाशा इनको लगा कि यह क्या इनके सर पे पहाँ टूड़ गया लड़की को किसी तरह 14 साल की 15 साल की बच्ची को 18 दिखा देते थे उसकी उमर 3-4 साल बड़ी दिखा देते औ और उसे यह निकाह मिस्यार करते हैं कि सरफ अपनी जब तक जिसम के भूक नहीं मिड़ जाती तब तक के लिए उससे शादी करना मुता और मिस्यार में यही फर्ख रहता है कि मिस्यार में डेट फिक्स नहीं होती जब आपका दिल भर जाएगा आप छोड़ दोगे मुता म एक टाइम फिक्स होता है कि हमारा दिल भरे अना मरे भरे दो महीने का कॉंट्राक्ट दे हुगा है दो महीने बाद आटमाइटिकली तलाख हो जाएगी तो खेर हम उसी पर लोटते हैं कि इतनी महबत है इस दीन में कि खाना खा रहे हूं तो अपने आप उंगली चाटे हैं किसी को चटवाएं बीवी को किसी को दूसरे को चटवाएं चुस्वाएं और ये नभी की बेहुदा जबान कि उसके मानने वाले कह रहा है लाद की शर और फिर उसके बाद अदब अलमुफरत की हदीश है इमाम बुखारी ने एक किताब लिखी थी 963 और ये हदीश सही है जो दिखरा होगा सुना.com पे कि नासिर अदिन अलबानी जो है अरब के सबसे बड़े शेख अलहदीश जाने जाते हैं शेख अबन बास के बाद उन्ह कि अबई नाम के एक सहाबी हैं कि उन्होंने देखा कि अबई जो हैं वो देखते हैं वो एक आदमी के साथ के और वो देखते हैं कि वो आदमी जो रहे जए दोर जहालत की बातों पे फाखर महसूस कर रहा है उनको बड़ी शान से बयान कर रहा है banner मैं यह उन्हाने वो अब जा के अपने बाप का वो काट ले, जो लिंग होता है, उसे काट ले, और उन्हों ने ये चीज खास तोर पर बोली, ये मजाक में ये मेटाफॉर नहीं था, ये कोई तमसील जिसे कहते हैं, मतलब इसका यही मतलब था, तो उनके सहाबी जो हैं, आस पास के वो ने देखने लगते हैं, और कहते हैं कि शायद आप नाराज होगा इसकी बात पर, आपको ये बात अच्छी नहीं लगी, तो उन्हों ने कहा, कि यखीनन मैंने अल्लह की नभी जो हैं, उनको भी फरमाते हुए सुनाता, कि अगर कोई दोरे जहालत अपने बाप दादाओं की, अपने कबीले की कभी शान बयान करे, उस पर फखर महसूस करे, जहालत के दोर में जैसा लो करते थे, तो तुम उससे कहो कि जा जा के अपने बाप की शर्मगाह जो है, उसको काट लो, तो ये एक नभी की जबानी की महम्मद ने कह और इस पे फत्वा भी है, ये साओधी गवर्मेंट का, इसलाम का डॉट इन्फो पे, फत्वा नंबर है 121823, और इसको 75,000 लोगों ने देखा, और 2015 में से 19 जून को पब्लिश करा गया था, कि किसी ने सवाल पूछा कि क्या ऐसा है, कि महम्मद ने कहा हो, कि अपने जा के लगा, बाब की शर्मगाह को काٹ ले, इस हदीअ क cosmos की कि क्या एस्थित ये क्या है, कि ये एसी कोई हदीच है, तो पूरा और कैसे तरह की जबान भी नबिया, उनके सहाबान इस्तिमाल करी ने कि जाके लाथ की शर्मगाह को चूस लो या उसकी चूस लो, तो ये भी किआ की बात करी है तो अब उनहोंієं लंभा छोड़ा पहले तो फाल्तू बात करी कि ले तो महम्मछ का किरदार हमारे ली बहतरी नमून chorus है महम्मछ कोई ऐसी चीज नी कर सकते जो गलत हो या अखलाकियात के खिलाफ हो या तमीज और तहजीब के खिलाफ हो अगर ऐसी कोई चीज हो जाती है तो उसके पीछे कोई वजा होगी बिला वजा नहीं करी होगी और वो इनसान जो कहता हो के हर दिन अपने उपर खुश्बू लगाओ नीचे के बाल बनाओ वो इतना तमीज तहजीब वाला इनसान वो इस तरह की क्या बात कोई कर सकता है तो अगर करता है तो हमें गहराई से समझना है ये बाते करते हुए उन्होंने लंबा चोड़ा इसी पबलिक का टाइम वेस्ट करा और फिर जाके ये काम पर आए कि इन्होंने कहा कि हां इस तरह की हदीथ है कि अगर ता को वो बैन कर रहा ता तो उन्होंने का जा جा के अपने बाप के नीचे का जो ऑंग है उसे काट ले और उन्होंने मेटाफॉर यूज नहीं करा यानि बात इसका यही मतलब था कि सही में काट लो लोग देखने लगे और उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि मुझे पता है तुम लोग क्या सोच रहे हो कि यह मैं क्या बात कर रहा हूं मगर मैंने मुझे को भी यह कहते हुए सुना था कि अगर कोई अपने कबीले की अपने बाप दादाओं की शान बयान करे दोरे जहालत की बाते अगर बयान करे तो उससे कहना कि जा जाके अपने बाप की शर्मगाह को काट लो और मुझे ने भी मेर्टाफॉर यूज नहीं करा था मतलब मुझे का भी यही मतलब था हदीस मुसनाद इमाम अहमद बिन हंबल बुक 35 हदीस 157 और यह हदीस इन्होंने कहा हसन है मुसनाद के अंदर मगर हमने देख लिया था कि यह हदीस सही भी है क्या मुसल्मान जो दीन के पढ़ने लिखने वाले हैं उल्मा हैं उन तक ये बात पूरी तरह से है वो समझते इन बात जानकारी है उन्हें उन्हें पता है यहां तक के ये जो हैं इंटरनेट पे एक अली दावा नाम का एक है तो वेस्ट में बहुत मशूर है और वो सबसे बहस करता रहता है बहस क्या वो गालियां देने पर आ जाता है इतना एक पागल किसम का एक मिशनरी है वो मुलाटो का और हाला के खुद एक आलिम भी है मगर वो बहुत बत्तमीजी करता है तो उससे उससे जब वो गालियां दे रहा काफिरों को खुले आम कहता है कि इनके गले कार्ड दो जो एकस मुस्लिम्स हैं इनको खतम कर दो इने मार दो वेस्ट में लोगों को इस तरह की बाते करता है और वेस्ट ने इतनी आसादी दे रखिए कि आरेस्ट भी नहीं होता है कि खुले आम वो लोगों को आतंगवादी बनने के लिए उससाता है इतना कट्टर है और शरिया कानून लाने की बाते करता है मगर वेस्ट ने उसे तनी आसादी दे रखी है कि आज तक उसे कोई सजा नी हुई और वो ये बाते लगातार दस बारा सालों से कर रहा है इंटरनेट पे तो उसने टुए मुफ्ती फजल हम्दर जो हैं नहीं मुफ्ती यासर नदीम वाजिदी है कोई तो नहुँने उसे कहा कि आप तमीज से बात करा करें आप एक डाई हैं आप लोगो इसलाम की तरफ बुला रहे हैं और आप सब को गालिया देते रहते हैं तो उसने उन्ही को सुना दिया कि मुहम्मद ने कहा कि ये काट लो अपने बाप का और अबू बकर ने कहा कि शर्मगाह को चूस लो या लात की च्छाती को चूस लो तो क्या वो भी गलत था उसे भी तुम बत्तमीजी बोलोगे और वो खामोश हो गए जाहिरें वहां फिर कोई गुझाइश नहीं रुसूल के ओपर उंगली उठाना तो फिर अपने लिए वावाल मूल लेना है क्या आम मुसल्मान भी जानते हैं इन बातों को या सिर्फ अलुमा तकी तो यखिनी होता था कि ये बाते लिखी होंगी या जब किसी यहुदी की किताब पढ़ते या सल्मान दुरुश्दी की सरिटानिक वर्सेश पढ़ी तो यखिनी हुआ कैसी बाते कैसे लिखी हो सकती है तो जुड बोला या बदनाम कर रहा है जबर्दस्ती हमारे मख़ब को मगर जब वो एक मुताला चलता रहा पढ़ते रहे पढ़ते रहे और ये चीज़े खुद सामने आई तो दमाख को जटका लगा कि ये क्या बात हो गई और इस तरह की बात एक नबी जो कायमत तक के लिए बहतरी नमूना है वो इस तरह की बाते कर रहा है जिस जात में कोई अब नहीं हो सकता वो ऐसी बाते कर रहा है तो ये तो हजम नहीं होती ये बाते हैं कि ये कैसे लिखा हो सकता है और जब हदीस देखते कि सही है तो और वो हो जाते कि अब क्या करें मतलब इसको तो ये हालते कि इस हदीस को हसन भी बोला है और कहीं सही भी बोला है नासर अदिन अलबानी नहीं हदीस बार बार रिपीट होई है कि जा जाके अपने बाप के नीचे का हिस्सा काट ले और इन्होंने ये भी कहा जी है कि लात की शर्म गहा चूस एइए zeggen में निकल गया और कहा कि उसके पीछे कोई मसलियत कोई हालात ऐसे रहते हैं कि उन्हों से ऐसी चीज़े निकल गई तो हमें उस पे पकड़ नहीं करना चाहिए और हमें उन चीज़ों को नहीं दोहराना चाहिए मतलब अजीब बिन्होंने इस तरह की बात जो है वो कर दी कि उन्होंने उस हदीश को भी दिखाया कि नभी कि कभी कभी आप गलत जबान का इस्तिमाल कर सकते हो अबूबकर ने भी करा है कि लात की शर्मगाह चाट ले कि आम मुहम्मद को छोड़के भाग जाएंगे और उस अकेला छोड़ देंगे तो मैं का कि कभी ऐसी जबान चल सकती है कि अगर जहां जरूरत हो या आपको इस तरह की जबान इस्तिमाल करना ही पड़ेगी तो इस तरह इंडिरेक्ली गाली बखने को भी जाइज कह दिया साबजादे ये जानना बड़ा हफसोसनाक है कि आम मुसल्मान इन बातों को नहीं जानता और वो ये समझता है कि अल्ला का दीन है और वगरा वगरा आप जैसे लोगों की जिम्मेदारी बहुत बड़ी हो जाती है कि इन सारी चीज़ों को बाहर करें लोगों को पता लगना चाहिए अगर लोगों को मालूम ही नहीं होगा तो वो तो पूरी जिन्दगी एक ऐसे सराप के पीछे पड़े रहेंगे जो वाकी कुछ नहीं है एक जूट के पीछे अपनी जिन्दगी बसर कर जाएंगे आप लोगों की जिम्मेदारी बहुत बड़ी है आप लोगं की तादाद बड़े एक्स मुसलिम्स की तादाद बड़े है इसके लिए आप क्या करते हैं क्या करना चाहते हैं अभी तो मैंने अपनी किताब एक लिखी है वोसे हिंदी में भी ट्रांसलेट हम करेंगे और अपनी वेब साइट लाँच करना चाह रहा हूं मगर अभी अपना एब भी एक लाँच करना चाह रहा था मगर अभी उसके लिए जो एक आर्थिक्स दे थी है वो ऐसी नहीं है कि उस लेवल तक जा सकें तो हर दो दिन बीच जो है पूरा दो दो तीन तीन दिन तक कभी कभी रात रात भर जाक के पूरा कोई वीडियो 15 मिनिट 20 मिनिट आदा गहंटे की तैयार करना कि जिसमें इतना इंफरमेटिव कॉंटेंट दे सकें जो दूसरा इंटरनेट पे कोई नहीं दे रहा है और किसी तरह ऐसी बाते कर सकें जो कोई दूसरा नहीं कर रहा है अभी तक किसी ने वो बाते करी ही नहीं और दिखाई नहीं जो किताबों में दफन पड़ी हुई है वो सामने लाई जाएं मगर अभी भी एक तूफान के सामने चिंगारी की तरह ही है अभी हम लोग और अभी भी एक आग बनने के लिए बहुत अभी मेहनत की या एक लंबे सफर की अभी भी बहुत जरूरत है आप ठीक कह रहे हैं आपके पास कोई एकाउंट नंबर है जिसे हम फ्लेश कर सकें और आपके पास मदद पहुंच सकें इसे पब्लिक करना होगा इध्यान रहे बहुत आसानी है मतलब किसी भी कार्ड से एकसेप्ट हो जाता है पेट्रियॉन है पेपाल है वो जैसे पेटियम या गूगल पे या फोन पे चलता है तो उसमें अकाउंट भी पता नहीं चलता सामने वाला जरा में जैसे किसी दुकान पे क्यूर कोड स्कैन करके पेइमेंट करता है तो वैसे ही वो मेरे चैनल पे जा सकता है और उस क्यूर कोड को वो या तो मैं अपनी हर वीडियो के आखर में भी उससे प्ले करने लगूँगा वो उससे स्कैन कर सकता है और फॉरां जो भी वो कर सकता हो जितना भी यहां दिखाना चाहेंगे अप उसकी टिटिल्स अभी मुझे उससे वो क्यूर कोड जनरेट करना पड़ेगा मतला उसमें लॉग इन करके उस आईडी से वो निकल आता है एक मिनिट में तो मैं उससे निकाल के अपने चैनल पर अपसे लगाना शुरू कर दूँगा तो व्यूवर्स जो हैं वो क्या इस समय दिखाना चाहेंगे आप एक मिनिट ले लीजे मैं तब तक बात करता हूँ जो हमारे दर्शक देख रहे होंगे उनमें से कोई मदद करना चाहे इस इंपॉर्टन्ट काम में एक बहुत जरूरी काम है तो एक अच्छी कोशिश होगी दोस्तो क्रिशियनिटी में इस खुस्म की ध्यरों बाते हैं बाइविल में भी इस तरह की नौन क्रिशियन्स के खिलाफ जिहाद की बात उनके गतल की बात बगएरा बहुत कुछ है धर्ती स्थिर है और सूरज इसके चक्र लगाता है चुकि इस पर पैदा हुआ वगएरा वगएरा ऐसी बहुत सी बेसिर पैर की बाते हैं वो खत्म कैसे हुई कि प्रेस आ गया पहले कोई शख्स किसी से बात करता तो कोई क्या कर सकता था दस पांच पंद्रे लोगों से बात करना बीस लोगों से बात करना इस से बड़ी तो तारद मुम्कि नहीं थी लौड स्पीकर नहीं थे किताब आने से एक पूरा जलजला आ गया एक भुकम पा गया और इसाइयत की जड़ों में मठा पहुँच गया वही स्थती आज इसलाम की इंटरनेट के सामने है कि इंटरनेट की हवा ने अच्छे अच्छों के लबादे खुल दिये तो इस काम को जो तेजी से कर रहे हैं और ये मामला ये ध्यान रहे कि किसी एक्स मुस्लिम को बढ़ावा देने का नहीं है ये मामला जिस भारत में हमने आखें खोली हैं जैसा भारत हमने देखा है उससे बेहतर भारत बनाने की तैयारी करना है अपनी उलादों के लिए अच्छी दुनिया छोड़ के जाना है अपनी वहू के लिए अपनी बेटी के लिए अपनी पोती के लिए अपने पोते के लिए एक ऐसी दुनिया छोड़ के जाना है जो अच्छी हो इस सिल्सले में अब उस्टेट इमाम के चैनल की मदद कीजिए मैंने लिंक शेयर करा है पेपाल का पेट्रियोन का कोई भी बस उस पे क्लिक करेगा और उस पे लाइफ चैट में ही है लाइफ चैट में यहाँ शेयर नहीं कर सकते मैं आपको प्राइविट में भी मैं इसको दिखा देता हूं स्क्रीन पर वैसे तो प्राइविट नहीं पॉब्लिक में कोई तरीका चलिए मैं मगर यहाँ देख नहीं पा रहा यह बड़ा आसान है लोगों को सरफ इतना जो है टाइप करना है भीज सकते हैं सेंट पर कलिक करके अमाउंट डाल दें और अपने कार्ड्स से पे कर सकते हैं और वो उसी वक्त तुसी समय जो है मेरे आकाउंट में आ जाता है और यह पी-पाल पे और पेट्रियौन पे भीजने का जो है यह रहे मेरा मेने उनको लाई चाट में लोग को दिया है उससे भी कनेक्ट हो सकते हैं और उसके द्वारा भी वहां में सपोर्ट कर सकते हैं ठीक है जैसा आप मुनासिब समझें जैसा करना चाहें मैंने उसको शेयर किया और फिर आपने शाया दूसरे रिमूव कर लिया है जो भी तरीका बेटर है अच्छा इस सलसले में अब एक मैं वाइंड अप करने की तरफ आता हूं साओधी अरब के प्रिंस ने हदीशों को रद करने की बात की है कि वो कहते हैं कि एफेक्टिव नहीं है और उनको रद होना चाहिए हम लेंदू मनल जी धन्यवाद आपका आज जो भी यहां पर आएगा मैं अपर स्टेट इमाम के पास भीज़ दूँगा आप में से जो भी मित्र सहयुक करेंगे वो इमाम साप के पास पहुँच जाएगा तो इरान के साओधी अरब के शाह ने जो यवराज हैं उन्होंने हदीसों को रद करने की बात कही है आप इसको किस तरह से देखते हैं नामुम्किन है क्योंकि कुरान को बिना हदीसों के समझा ही नहीं जा सकता है ये एक नामुम्किन सी कोशिश है और इसकी एक मिसाल जो है मैं देना चाहूँगा जैसे मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ और एक मिसाल देने की कोशिश करता हूँ और थोड़ा मैं लोगों से कहूँगा कि वो अगर हैटफोन भी पहन लें तो अच्छा रहेगा क्योंकि तो सही बुखारी जो है हदीस 3404 तीन हजार चार सो चार जो है सही बुखारी की हदीस ह और ये हदीस जो है ये सही मुसलिम में डबल थ्री नाइन बी पर भी आई है कि जिसमें इस तरह लिखा है कि बनी इसराइल के लोग जो है या बनू इसराइल के वो नंगे नहाया करते थे और नहाते वक्त एक दूसरे को देखते थे और अपने आपको ढाकते नहीं थे मग और बनी इसराइल के लोग कहते हैं कि अल्लह की कसा मुसा हमारे साथ इसलिए नहीं नहाता है जो कहते हैं कि मुसा इसलिए हमारे साथ नहाता है क्योंकि इसकी जो स्किन है इसकी जो चमड़ी है उसमें कोई बीमारी है या तो इसे कोड़ की बीमारी है या इसे स्क्रोटल हर इस बिमारी को जी इसे हम वीवर्स को कैसे समझजाएं जो नीचे के हिस्से जो है मतलब ब्रशान पढ़ गए हैं जिसके अंडगोष्ज बड़े हो गए हैं पानी बढ़ गया है तो वो ही कहा कि इसके जो है या उर्दु में खपूरे जो हैं वो इसमें इसके बीमारी है वो पानी भर गया है या कोई दूसरी से बीमारी है तो उपर वाले चाहता था कि मुसा की उपर जो है जो है जो इसाम लग रहा है उसे दूर करे तो मुसा एक दिन नहा रहे थे अपने कपड़े एक पत्थर की उपर रखे तब ही वो पत जब नहाने लगे तो जब उन्होंने नह आदे ए पत्थर तीन बार ऐसे वो चलाए कुछ हदीस में आता है यहां तक बनी इसराइल ने मुसा को नंगा देख लिया और उन्हें यकीन आ गया कि मुसा तो एकदम ठीक हैं वो तो अल्ला की बहतरीन मखलूक हैं कि और वो हर एब से पाक हैं जो मुसा के उपर ही लगात उस पत्थर पे आज भी तीन चार या पांच निशान हैं अब ऐसा कोई पत्थर दुनिया में हमें नहीं मलता और इसकी उपर अल्ला ने ये कुरान की आयद भी उतारी कि जिसमें अल्ला ने जिकर करा है कि आई नबी कह दीजिए आप कि आई जो इमान रखते हो उन लोगों की तरह ना हो जाना जिन्होंने मुसा को सताया और अल्लह ने तो मुसा की बेकसूरी जो है उसका बेकसूर होना उसका पाक होना जो इल्जाम वो लगाते थे मुसा पे उससे उसको पाक साबित करा और मुसा यखिनां अल्लह की नजर में बड़े इज़त वाले थे तो सूरह हजाब की आयट 39 चैप्टर 33 वर्स 69 तो अब ये क्या बेवखूफी है कि इस तरह नभी की इज़त बचाई कि सबने उसे नंगा देख लिया और उसको कोई बीमारी नहीं है ये थाबित करने की कोशिश करी हला कि अब कुरान की जो आयत है कि ये जो आयत जो थी इसको समझ ही नहीं सकते बिना इस हदीश का इतना लंबा किस्सा पड़े बगेर कि ए जो इमान रखते उन लोगों की तरह ना हो जाना जुन्होंने मुसा पर इल्जाम लगाया मगर अल्लह ने मुसा का बेकसूर होना थाबित करा जो इल्जाम वो लगाते थे यखीनां मुसा अल्लह की नजर में बड़ी शान वाला इज़त वाला था तो आब इस आयत को कैसे समझेंगी कि किक या इल्जाम लगाते था और किन लोगों की तरह हमें ने होना जो मुसा को परिशान करते थे और वो किया परिशान कर रहे थे जो हमें ने होना तो इसको समझ जा जाएगा इस इतनी लंबी चोड़ा जो ये एक बेहुदा किस्सा है कि पत्थर कपड़े लेकर भाग गया इस से समझा जाएगा पूरे इस हदीश से कुरान को समझा जाएगा तो ये कहना कि हदीश को नहीं मानना तो कुरान समझ नहीं आएगा कुरान कह रहा है नमास पढ़ो कैसे पढ़ो बताया ही नहीं उसने पांच टाइम पढ़ो दस टाइम पढ़ो तीन टाइम पढ़ो कितने टाइम पढ़ो पता ही नहीं चलेगा कैसे पढ़ो अजान कैसे दी जाएगी यह तक कुरान में नहीं है खतना करवाओ या नहीं प्रूनी से अलग कर दो, कितना बताया ही नहीं तो वो तो हदीस ही समझना पड़ेगा ना, किस चोरी पर हाथ काटो और किस चोरी पर हाथ नहीं काटो, उससे बड़ी सजा दो, तो ये तो हदीस है बताएंगी, तो वो एक बेवखूफ भरी बात है, कि सरफ कुरान पे चल ले या सीरस से, और सबी एक दूसरे के माइने बदल देती है, कहीं हदीस जो है, ये कहती है कि कुरान की आयत नहीं मानी जाएगी, ये मनसूख हो गई, कहीं कुरान की वज़ा से हदीस जूटी थाबित हो जाती, उससे टकराती है, तो कहीं कुरान कुरान को मनसूख कर देता है कहीं हदीस जो है वो कुरान को मनसूख कर देती है कहीं कुरान हदीस को मनसूख कर देता है कहीं हदीस हदीस को मनसूख कर देती है कहीं दोनों एक दूसरे को मनसूख कर देते हैं और कहीं सीरा जो है वो कुरान को मनसूख कर देती है कुरान के किसी पोर्शन को कहीं हदीस को मन मतलब ये इस लायख कर देती है तो एक उल्जिवी खिचड़ी है कहीं कुरान की आयतों का इंट्रिप्टेशन बदल जाता है हदीसों से और सीरत से कहीं कुरान पढ़ो तो सीरत का इंट्रिप्टेशन सीरत को अलग तरीखे से समझना पड़ेगा क्योंके अब कुरान में तो ये लिखा और सीरत ये कह रही है तो दोनों को मिला के कैसे समझें अगर कोई कॉंट्रिप्टेशन है हदीस में या कुरान में तो ये बहुत एक उल्जिवी खिचड़ी बन जाती है और जहां इसलाम की बात आई जब महम्द नमास पड़ रहतेю और नमास में महम्द को सताने लगा तो महम्द ने उसे पकड़ कर मजएद के खंबे से बाज दीया और जब उसे मजएद के कहंबे से बान दीया तो महम्द ने सोचा कि मैसे सुबह तक बान् тепर रखूँ ताके लोग इसे देखें मगर उनको सुलिमान नभी की दूआ याद आगी जो कुरान में थी सुरा 38 आयट 35 में कि एए मेरे परवर्दिगार मुझे बख्ष दे और ऐसी हुकुमत जो तूने मुझे दी है ऐसी हुकुमत किसी और को ना देना मेरे बाद तो जितनी बड़ी हुकुमत सुलिमान के पास थी उतनी बड़ी किसी और के पास नहीं होगी तो और उपर वाले ने दूआ कुबूल भी कर ली फिर कि हमने सुलिमान की दूआ सुन ली तो अब जब ये दूआ कुबूल हो गई तो जितनी बड़ी होकोमा सॉलोमन के पास थी जसे एसाय सॉलोमन कहते हैं या ये सुलिमान कहते हैं तो उससे बड़ी होकोमत नहीं होगी मुस्लिम्स के पास तो अगर ये पूरी धुनिया पर राज करेंगे तो वुरानी जhouटा हो जाएगा ये 38 नमबर का जो सूरा इसकी 35 नमबर के आए जूटी हो जाएगी कि पूरी दुनिया पे तो इतनी बड़ी हुकूमत जो है इतना बड़ा राजपार्ट जितना सुलिमान को दिया वो किसी और को मिली नहीं सकता था उसके बाद हाला कि जो ब्रिटिश अर्स्ते उनकी हुकूमत जाधा बड़ी थी सुलिमान से भी जा हम हिस्टरी में पढ़के देखें तो कुरान वही जूटा थाबित हो जाता है अब कुछ ऐसी बाते जो हजम नहीं होती और ये हदीस सही है ये हदीस सही है कि सुनन अभी दाउत की हदीस है हदीस नमबर 66 कि अबू साइद खुद्री कहते हैं कि महम्मा से पूछा गया कि बुदाहा नाम का एक कुवा है तो क्या उस कुवे के पानी से वजू कर सकते हैं वजू याने नमास पढ़ने से पहले अबादत करने से पहले अपने चेहरे को धोना हाथ को धोना अपने पेरो को धोना तो उसे वजू कहते हैं तो क्या बुदाहा जो कुवा है उससे वजू कर सकते हैं जिसके अंदर ओरतों के जो periods के कपड़े हैं वो डाल दिये जाते हैं मासी के कपड़े शायद मासी बोलते हैं उसे हिंदी में मासी के कपड़े डाल दी जाते हैं मासी धर्म जो है उसके कपड़े डाल दी जाते हैं उसमें मुर्दा कुटे भी डाल दी जाते हैं और उसमें जो बद्बुदार चीजे हैं वो भी फेक दी जाती हैं जो टटी है जै में समझते हैं ये हदीस मुसना दिमाम इहमद बिन हंबल, त्रिमिजी, अबुदाउद, नसाई, बहुत जगा आई है, ये मिशकात में 478, इसका एक डीटेल वर्जिन देखते हैं, ये वाला जाद अच्छा है, और ये हदीस सही है, हर जगा सही है, कहीं भी जाइफ नहीं है हदीस 67, अभी दाउद में, तो सुनन अभी दाउद में हदीस 67, कि अबु साईद खुदरी कहते हैं, कि मुहमद से पूछा गया, बुदा नाम का एक कुगा है, जिसके अंदर क्या-क्या फेकते हैं लोग, मुर्दा कुटे फेकते हैं, महिलाओं के मासिक धर्म जो है, उसक पानी से क्या वुदू कर सकते हैं, तो वुदू करते हैं, तो नाक में भी पानी देते हैं, तीन बार कुली भी करते हैं, तो मुहमद ने का उसका पानी पाक है, यानि इतने गंदे कुगे का पानी पाक है, वो ना पाक नहीं होता किसी भी चीज़ से, अब अभी दाउद ज जो हैं वो एक आदमी के पास जाते हैं कुतेबा बिन साइध के और वहां वो देखते हैं उससे बाते करते हैं कुतेबा बिन साइध कुनता या आदमी उस कुए की देखरे करता था उसका दर्वेश था तो उससे उस कुए के बारे में पूछते हैं कि इसकी गहराई कितनी है तो वो आदमी कहता है कि जब इसका पानी जो है, जब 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 गहरा भी नहीं है कि जब इसका पानी जादा है तो जो बाल है नीचे कि उनसे उपर आ रहा है और कम है तो ये आज़ाय तनासल के नीचे जा रहा है कि जो प्राइविट पार्ट जो है उसके नीचे जाता है जब इसका पानी कम होता है अबुदाउद जो है इसकी चोडान देखते हैं तो कहते हैं कि इतनी लंबी थी जैसे आप कोई चादर जो है वो उन्होंने अपनी चादर फेकी तो उसने उसको पूरा भाक लिया तो कहते हैं कि ये इसकी गहराई थी यानि छे हाथ लंबी जो है इसकी गहराई नीचोडाई थी और फिर उसके बाद वो जो आदमी इसके आसपाद बगीचा था उसकी जो देखरेक करता था इसकोई की उससे पूछा कि क्या कभी तुमने इसके पानी के रंग को बदलता तो कहता है कि नहीं इसका पानी जो है उसका रंग बदल चुका है कहीं बार I saw the color of the water in this well had change यानि पानी और गंदा होता जा रहा है तो और रंग बदलता जा रहा है कि इसकोई के पानी रंग बदलता है कि वह से चेक करना चाहते थे कि जब पानी इसका रंग नीब बदलता तो हो सकता इस वज़ा से नापाक नहीं होता हो तो एक पानी ठहरा है छोटा सा कुगा है कोई इनसान डूबेगा भी नहीं इसके अंदर पानी जादा होगा तो इसमें मुर्दे कुत्ते पड़े हुएं लोग की टटी काफी है मैं मतब मुझसे कैना हो जाया मुझे डर लग रहा है तब इतना इतनी भीहूद की है तो आपकी जिम्मेदारी इसके छोटे-छोटे वीडियो बनाईए पंदरा-पंदरा मिनिट के इतने ही बनाता हूं हमें भीजिए हम आगे बढ़ाएंगे हम लोगों तक पहुँचाएंगे मैं दिशा पारिक साब दिशा पारिक जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद ये राशी मैं इमाम साब से पूछ के उनके जो तरीका होगा भेज़ दूँगा श्रे हर्ष जी बहुत-बहुत धन्यवाद आपका और एक में त्रौर थे जिनका में नभी नाम अमलेंदू मंडल जी बहुत-बहुत धन्यवाद सच में तब कोई कैसे इन बातों को समझ के चल सकता है इमान ला सकता है पायम रह सकता है और हमने अभी तक कोई जाइफ चीज़ नहीं दिखाई आप अगर नोटिस करें तो हर चीज़ को हमने फत्वों से सौदी गवर्मेंट के हदीस के नीचे ही लिखा हुआ कि सही है वो दिखाया कि अंगलियां चाट लो चूस लो खाना खाने के बाद या किसी और से चुसवाओ अगर तुम नहीं चूस सकते हो तो और बुखारी में आया कि हदीस 3320-3320 के अबु हरेरा कहते हैं कि मुहम्मद ने कहा कि अगर किसी के पीने की किसी चीज़ के अंदर जयाने दूद या पानी अगर हो उसके अंदर अगर मक्ही गर जाए तो वो उस मक्ही को निकाले नहीं उसे अच्छे से डुबो दे क्योंकि उसके एक पर में अगर बीमारी है तो दूसरे पर में शिफा है शिफा कैसे समझाओं रोग को दूर करने की शक्ती है अब पूरे कुए में भांग पड़िये कहार तरह से तो आप लोगों की जिम्मेदारी ज्यादा वढ़ जाती है और मैं अब 56 मिनट हो गए है मैंने सूचा था कि हम 45 मिनट में वाइंड अप करेंगे मगर इतना important subject और इतनी सलीखे के साथ opposite इमाम बादा है बायान कर रहे थे मैं दर्शा को आप सब की तरफ से इमाम साब का धन्यवाद देता हूँ मेरा प्रणाम से भी का रहे हैं आपकी आवाज जी मैंने बढ़िया चुना और इस सलीखे से बात रखी मैं आप से फिर बात करूंगा कल परसों में इसको फिर कंटिनूर करेंगे इसमें बहुत कुछ चूड़ गया मुझे लग रहा है कि इतनी इस चीज़े दिखाने को थी बट हम अगली वीडियो में करेंगे कि कल परसों में लेते हैं इसको इसके सेकंड पार्ट करते हैं क्योंकि खाना खाके देख रहा होगा तो नहीं देख पाएगा और जादा इसलिए कि मैं मैं खुद खेह महसूस कर रहा हूं तो दर्शुकों की तरफ से और यूटीब चैनल की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद परणाम परणाम जैहिंद जैहिंद